दोस्तों, अगर आप अपने फ़ोन से video call कर रहे हैं, ये जो फ़ोन ऐप होता है ना, यहाँ से क्लिक करके, और आपके में video call में camera नहीं ऑन हो रहा है, इस टाइप से आपको दिखा रहा है कैमरा ऑफ और ये क्लिक करने पर ऑन भी नहीं हो रहा है, तो आप इसको कैसे सही करेंगे ताकि आप जब इस पर क्लिक करें तो आपका camera जो है ऑन हो जाए, सामने वाला पर्सन जो है वो आपका फेस देख सके। तो ये करने के लिए आपको क्या करना होगा, इसको सही करने के लिए सबसे पहले तो आप होम कर लीजिए, और होम करने के बाद आपको क्या करना है, आपको चले जाना है अपने फ़ोन की सेटिंग्स में। और जब आप अपने फ़ोन की सेटिंग्स में जाएंगे तो आपको मिलेगा इस टाइप का इंटरफेस। और यहाँ पे आपको क्या करना है, आपको करना है नीचे की ओर स्क्रॉल। और जब आप नीचे की ओर स्क्रॉल करेंगे तो आपको एक ऑप्शन दिखेगा ये वाला ऐप्स का, आप इस पर क्लिक करिए। अगर आपका दूसरा फ़ोन होगा तो हो सकता है ऐप मैनेजर या ऐप मैनेजमेंट आपको दिखाए। तो यहाँ पे जब आप ऐप्स पे क्लिक करेंगे तो आपको मिलेगा एक ऑप्शन मैनेज ऐप्स का, आप इस पर क्लिक करिए। और जब आप मैनेज ऐप्स पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको मिल जाएगी ऐप्स की लिस्ट, और यहाँ पर आपको फ़ोन ऐप करके ढूंढ लेना है। एक फ़ोन नाम से ऐप होगा तो वो आप स्क्रॉल करके ढूंढ लीजिए, या फिर आप ऊपर लिख करके सर्च कर लीजिए। तो यहाँ पर हम लिख करके सर्च कर लेते हैं, ठीक है, फ़ोन। तो यहाँ पे फ़ोन लिखेंगे तो आपको इस टाइप से ये ऐप मिल जाएगा। आप इस पर करिए क्लिक। इस पर क्लिक करने के बाद आपको नया इंटरफेस मिलेगा और यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिखेगा ऐप परमिशंस का, आप इस पर क्लिक करिए ऐप परमिशंस पे। इस पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर camera का एक ऑप्शन दिखेगा। मेरे में ये अलाउड में दिख रहा है, आपके में दिखेगा डेनाइड में। इस टाइप से हम दिखा देते हैं आपको, ठीक है। यहाँ पे आपको इस टाइप से डेनाइड में दिखेगा camera, तो आपको इस पर क्लिक करके इसको अलाउ कर देना है, ठीक है। Allow only while using the app आप कर दीजिए। अगर आप आस्क एवरी टाइम करेंगे तो आपसे हर बार पूछेगा, ठीक है। तो आप allow only while using the app कर दीजिए, उसके बाद आप बैक कर लीजिए। और अब जब आप video call करेंगे अपने फ़ोन से तो फिर वहाँ पे इस टाइप की प्रॉब्लम आपको नहीं आएगी, क्योंकि फ़ोन को मतलब camera ऑन करने के लिए camera की परमिशन तो चाहिए ही ना, इसीलिए। अगर वीडियो से हेल्प हुई हो तो वीडियो को कर दीजिए लाइक, चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब एंड बेल आइकन को प्रेस। ऐसे ही और भी वीडियोस देखने के लिए मैं मिलता हूँ आपसे एक और न्यू वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।